जोलियां सबकी भरती जाती हैं देने वाला नजर नहीं आता एक बजर्क मंदिर के बाहर कुछ समान बाट रहे थे गरीबों में खाने के लिए कुछ बाट रहे थे और जब बाट रहे थे तो हरे को बोल रहे थे के हे राम बोल पर साथ दूँ एक बुजर्क बैठा था इसको बोला भई हे राम बोल पर साथ दूँ कहता है मैं तो नहीं बोलूँगा कहता है मैं खाने के लिए नहीं दूँगा कहता है मत ले पर मैं नहीं बोलूँगा चुप बैठा था उसने भी खाना नहीं दिया आगे दूसरे को दे दिया हे राम बोल दूसरे को दे दिया बुड़ा उठा भुज़र उतके चला गया दानी पुरुष भी दान पुन करके घर आ गया और सुबह जब अपने ध्यान में बैठा अपने भगवान को याद करता हे राम हे राम करता मन इश्वर के साथ जोड रहा है पर कहीं कुछ खलल आ गया भी मैंने तो कुछ ऐसा गलत नहीं का उसको यहीं तो बोला था भी हे राम बोल क्या ऐसा मैंने गलत कर दिया पता नहीं ऐसा क्यों अब जब ऐसी गलतिया मनुश्य से होती है वो फिर एनलाईज करता है पर मैं यह भी बात आपको ध्यान में रखूं जिस पे कृपा होती है यह एनलाईज भी वो ही करता है अदर्वाइस किसी के पास्टायम नहीं हो गया क्या फर्क पड़ता है उन कर्मों का रिजल्ट बा प्रमेश्वर से लगा विनती करने के है प्रभू ऐसा मैंने क्या गलत आप नामी प्रमात्मा का लेने के लिए कहा कहीं तार प्रमेश्वर से चुड़ी और आवाज सुनाई दी कि वो जो बुजर्ग था उसकी उमर कितनी होगी 75-80 के आसपास तो होगी कहते जब अभी तक वो जिन्दा है तो मैं उसे दे रहा हूँ ना तू कोन होता रोकने वाला है वो मेरा नाम लेता है या नहीं लेता है मैं तो दे रहा हूँ सांस चल रही है तू कोन है ये ठपा लगाने वाला के मैं कुछ कर रहा हूँ बड़ा सुन्दर एक सूफी कलाम है के मेरी मैं ने ते तो जुदा रखिया मैंनू बंदा ते ते नो खुदा रखिया बस ये इगो की जो प्राबलों है ना मैं कुछ हूँ और जब spiritual conditions बहुत हाई हो जाती है सेंट लेवल की अवस्ता आ जाती है कहते हैं इगो इतनी सुक्ष्ण हो जाती है मैं होती है इंसान के अंदर और उसे पता भी नहीं चलता और एक जो practically चीज़ जो मैंने observe कि आपके सामने रख रहा हूँ जब तक इंसान में मैं होती है इसको पता नहीं लगता है जब तक अंकार होता है तब तक नहीं पता लगता है तब तक तो वो तुरा अंकार में होता है मैं है जी कुछ हूँ पता कब लगता है जब गुबारे में से हावा निकल जाती है जब हावा निगल जाती है जब वो मैं की कंडिशन निकल जाती है गुरू की रहमत साथ वो निकलने के बाद खुद आदमी अनलाईज करते है हाँ उस समय मैं मैं में था मेरी मैं थे थो जोदा रख्या मैं नू बंदा थे देनू खुदा ररक्या जदो मैं ते तूंदी गल मुक गई फिर बंदा की ते मौला की वो इश्वर का रूप बन जाते है जो बदलना नहीं चाहता है आप समझ़ लेना उसको इश्वर भी नहीं बदल सकता है पहला जो मन में भावा था ना बदलने का चेंज का वो अपने मन से आता है जब इश्वर के प्रती सरेंडर कर देता है हे मालिक मुझे राह दिखा मेरा जनम हुआ क्यों है ये सब्जेक्ट है हमारे इसलिए अपना मन हर पहर उस प्रभू से जुड़ते उसकी रह्मत मांगे उसकी बक्षिश मांगे उसकी आसीस मांगे जोलियां सबकी भरती जाती है देले वाला मेजर नहीं आता यहां तर शायद आपने पहले भी ये कलाम सुना हो पर एक लाइन मालिक के क्रिपा से इसमें मैंने एड़ की है जो गुरुओं की सोच को संतों की सोच को जिस लेवल को मैं समझ पाया हूँ आपके सामने रख रहा हूँ दिल जब अपने बड़े हो जाते हैं काम होना चाहिए नाम नजर नहीं आता बस काम होना चाहिए अपर जो बैठे हैं इसम भगवान सामी बाबा राधा जी लाला जी मारा मयुनो देन चिस्ती जी इनकी कोई जात नहीं है कोई धरम नहीं है कोई लेंग्वेज नहीं है बाउजी माराज used to say silence is the language of God वहाँ कोई बाशार नहीं है मेरे फ्रेंड ने एक बहुत प्यारा मैसिज देजा था उस मैसिज में लिखा था इतने लोग कैंसर से नहीं मरे जितने जादबाद के चक्र में मरे और जितने भी संथ फीर फकीर आये उन्होंने प्रेंड का संदेश दिया और बाद में वो रिलिजन्स में कनवर्ट हो गए बट एसेंस क्या था तत्त क्या था जो मैं आपके सामने रख रहा था दिल जब अपने बड़े हो जाते क्रिशन भगवान को कोई फरक नहीं पढ़ता उनका नाम लो या ना लो रादा जी को कोई फरक नहीं पढ़ता पर जब हम उन दिव आत्माओं के साथ जुड़ते हैं तो ऐसा डिवाइन महोल पैदा होता है हमारे दिल में एक चेंज पैदा होता है जो आप मैसूस कर रहे हैं अगर आप कर रहे हैं तो यह होने की कृपा है और ऐसा फैज बरसता है मालिक की कृपा से ऐसा फैज बरसता है ऐसा नूर बरसता है जब हम सीस उनके चर्नों में जुकाते हैं उनको याद करते हैं क्या होता है मालूम है हम उनके करीब होते जाते हैं और जितने हम उनके करीब होते जाते हैं, उनके गुण आते जाते हैं, तो दिल जब अपने बड़े हो जाते हैं, बस काम होना चाहिए, और उनका काम सिर्फ एक है, कि हर एक के रिदे में वो प्यार फैल जाए, वो भाहिचारा फैल, नफरते खतम हो जाए, गंदगी खतम हो बस प्यार ही प्यार रहे जाए, मैं आपके संवत लगूं, किसी के घर आप जाते हो, बहुत सारा समान पढ़ाए, घर समान से बढ़ा हुआ है, और आपको जाके वहां बिठा दिया जाए, कितनी देर बैठ पाओ, ऐसे ही चीजों से, उल्टी सीधी चीजों से, अमने अप जिस दिन हम छोड़ना शुरू कर देते हैं, वो तो अंदर ही बैठा है, और उसका प्रकाश खुद हमको रहा दिखाता है, खुद हमको सचाई के रास्ते पर लेकर जाता है, और बताता है, कि मनुशे, तु केवल और केवल इसलिए आया है, कि परम पिता परमेश्वर में उस परमेश्वर में लीन